Hello everyone, BSc second year के पिछले वीडियो तक हमने Gametogenesis के अंतर्गत स्पर्मेटोजेनेसिस में स्पर्म के फॉर्मेशन ऑफ हेड यानी शीर्ष निर्माण की प्रक्रिया के बारे में पढ़ा था। उससे आगे का भाग हम इस वीडियो के अंदर पढ़ेंगे। तो पिछले वीडियो तक हमने फॉर्मेशन ऑफ हेड की प्रक्रिया के बारे में पढ़ा। यदि हम डायग्राम के रूप से इसको देखें तो वो प्रक्रिया ये इस प्रकार से दिखाई देती है। तो ये इसमें अलग-अलग जो स्टेजेज होती है या अलग-अलग चरण जो आते हैं वो इस प्रकार है। सबसे पहले जो न्यूक्लियस होता है वो इस प्रकार से दिखाई देता है। ये कंप्लीट आगे से गोल दिखाई देता है और जो गोल्जी बॉडी होती है यानी जो गोल्जी काय होता है वो इसके अंदर आता है। गोल्जी काय के बीच में फिर एक एक्रोसोमल ग्रेन्यूल का निर्माण होता है और इसके बाद में जो एक्रोसोमल ग्रेन्यूल होता है वो इसके संपर्क में आता है, जो कि न्यूक्लियस की झिल्ली यानी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की संपर्क में आता है और ये इससे अटैच हो जाता है। इसके बाद में इस ग्रेन्यूल जो होता है इसके चारों ओर एक वेसिकल या रिक्तिका का निर्माण होता है और गोल्जी बॉडी जो है वो बाकी की गोल्जी बॉडी इस प्रकार से दिखाई देती है। तो ये जो वे, वेसिकल होता है ये इसके न्यूक्लियस भाग के ऊपर इस प्रकार से फैल जाता है और बाकी बचा हुआ जो गोल्जी कॉय होता है वो इससे अलग हो जाता है। इसके बाद में जो एक्रोसोम बनता है वो इसके ग्रेन्यूल्स के द्वारा बनता है और उसके चारों ओर मेम्ब्रेन्स का निर्माण हो जाता है और इस और इस प्रकार से ये इसका जो आगे का भाग होता है, जो इसका शीर्ष भाग है, इसका निर्माण होता है जिसे हम एक्रोसोम कहते हैं। अब हेड पार्ट के निर्माण के बाद में सेकंड इसमें आता है formation of the tail of the spermatozoon. जो स्पर्मेटोजोन होता है उसका जो पूंछ भाग है उसका निर्माण किस प्रकार से होता है। The centrosome of spermatid after the second meiotic division consist of two centrioles. तो जो सेंट्रोसोम होता है किसी स्पर्मेटिड का, जो उसमें सेकेंड मियोटिक डिवीजन यानी दूसरे अर्धसूत्री विभाजन के बाद की अवस्था में उसके पास में दो सेंट्रियोल्स या तारककाय उपस्थित होते हैं, which have the structure of two cylindrical bodies. और इनका जो शरीर होता है या स्ट्रक्चर या संरचना जो होती है इनकी तारकाय की, वो दो सिलिंड्रिकल बॉडीज के तरह होती है, यानी बेलनाकार इनमें काय की समान ये दिखाई देते हैं दोनों तारकाय, laying at right angle to each other, और प्रत्येक जो है एक दूसरे के समकोण पर उपस्थित होते हैं।
During early stages of sperm metamorphosis, यानी जो शुक्राणु के अंदर कायांतरण होता है उसकी प्रारंभिक अवस्थाओं के अंदर, the two centrioles move to a position just behind the sperm. तो ये दोनों ही सेंट्रियोल्स जो होते हैं ये गति करके जो है दूर चले जाते हैं और इस प्रकार से ये स्पर्म के यानी शुक्राणु के पीछे के भाग यानी जो इसका जो पृष्ठ भाग होता है तो उसमें ये दोनों ही एकत्रित हो जाते हैं। Nucleus in the future neck region, और जो इसका फ्यूचर नेक रीजन होता है यानी भविष्य में बनने वाला इसके गर्दन जो होती है शुक्राणु की, उस क्षेत्र के अंदर ये दोनों ही सेंट्रियोल जाके जमा हो जाते हैं। A depression is formed in the posterior surface of the nucleus. तो एक प्रकार का इसमें एक डिप्रेशन या गर्त यानी खड्डे का निर्माण होता है जो कि न्यूक्लियस यानी इसके केंद्रक के पोस्टीरियर सरफेस या पृष्ठ सतह के ऊपर या पिछली सतह के ऊपर यह गर्त बनता है। And one of the two centrioles यानी दोनों में से एक कोई centriole becomes placed in depression, और दोनों में से कोई एक सेंट्रियोल जो होता है जो ये गर्त बनता है उसमें जाके वह यह व्यवस्थित हो जाता है with its axis of the spermatozoon, जो कि स्पर्मेटोजोन के अक्ष के समानांतर यानी उसके साथ में ही जाके वह व्यवस्थित हो जाएगा। यानी कि जो गर्त होता है जो इसके न्यूक्लियस के पीछे के भाग में बनता है उसमें दो में से एक सेंट्रियोल जाके उसमें व्यवस्थित हो जाएगा। This is the proximal centriole. अब ये जो व्यवस्थित होता है सेंट्रियोल उसे प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल या निकट उपस्थित सेंट्रियोल या तारककाय कहा जाता है। And the other centriole the distal centriole, तो जो दूसरा सेंट्रियोल होता है उसे डिस्टल सेंट्रियोल या दूरस्थ सेंट्रियोल कहा जाता है। Takes up a position behind the proximal, और यह प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल के पीछे जो है वो उपस्थित हो जाता है। तो जो निकट उपस्थित सेंट्रियोल होता है वो आगे होता है और जो डिस्टल सेंट्रियोल होता है वो उसके जस्ट पीछे उपस्थित रहता है। The distal centriole now gives rise to the axis filament of the flagellum of spermatozoon for which it serves as basal granule. तो जो डिस्टल सेंट्रियोल या दूरस्थ सेंट्रियोल होता है उसमें से एक अक्षीय तंतु निकलता है, फ्लैजिलम यानी कशाब का अक्षीय तंतु निकलता है जो कि स्पर्मेटोजोन के अंदर होता है और यह बेसल ग्रेन्यूल का कार्य करता है, यानी आधारीय कणिका का कार्य यह डिस्टल सेंट्रियोल या दूर स्थित सेंट्रियोल जो है वो ये बेसल ग्रेन्यूल या इसका आधारी कणिका का निर्माण करता है।
Most of the mitochondria of spermatids, तो जितने भी स्पर्मेटिड के अंदर अधिकांश माइटोकॉन्ड्रिया जो होते हैं concentrate around the distal centriole, ये सभी आके दूरस्थ सेंट्रियोल के चारों ओर एकत्रित हो जाते हैं। And proximal part of the axial filament, और जो एक्सियल फिलामेंट या अक्षीय तंतु होता है उसके अग्रभाग या ऊपरी भाग में आके एकत्रित हो जाते हैं। एंड फॉर्म द नेक, और ये मिलके नेक यानी गर्दन का निर्माण करते हैं इसके स्पर्मेटिड का। And middle piece of the tail, और टेल के मध्य भाग का निर्माण करते हैं जो कि स्पर्मेटोजोन की टेल होती है। In the middle piece of sperm, यानी स्पर्म के शुक्राणु के मध्य भाग के अंदर the mitochondria lose their individuality by fusing to a greater or lesser amount. तो जितने भी माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं ये अलग-अलग इसमें फिर नहीं रहते हैं, ये आपस में सभी फ्यूज हो जाते हैं या संगलित हो जाते हैं, अधिक या कम मात्रा में ये आपस में फ्यूज हो जाएँगे। इन मैमल्स, स्तनधारियों के अंदर the mitochondria join in one continuous body, तो जो माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं इस भाग में ये आपस में एक सतत रूप से या सतत काय के समान आपस में जुड़ जाते हैं। विच बिकम्स ट्विस्टेड स्पाइरली, और ये धीरे धीरे ट्विस्ट यानी मुड़ जाते हैं स्पाइरली या सर्पिलाकार फॉर्म के अंदर आ जाते हैं, यानी सर्पिलाकार रूप से ये ट्विस्ट हो जाते हैं। Around the proximal part of axial filament, और ये एकत्रित होते हैं एक्सियल फिलामेंट यानी अक्षीय तंतु के अग्रभाग के अंदर। एंड द प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल, और प्रॉक्सिमल जो सेंट्रियोल होता है या अग्रस्थ जो सेंट्रियोल होता है उसके चारों ओर ये स्पाइरली रूप से या सर्पिलाकार रूप में ये एकत्रित हो जाते हैं एक सतत काय के रूप में। इन अदर एनिमल्स, दूसरे जंतुओं के अंदर however no spiral arrangement of mitochondria occurs. तो इस प्रकार का जो सर्पिलाकार व्यवस्था है या इस प्रकार के जो माइटोकॉन्ड्रिया जो सर्पिलाकार रूप में उपस्थित होते हैं मैमल्स के अंदर, वैसा दूसरे जंतुओं के अंदर ये नहीं होता है। But it instead mitochondria fuse together, और इसके स्थान पर जो होता है दूसरे जंतुओं में जो माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं वो आपस में फ्यूज या संगलित हो जाते हैं। टू फॉर्म मैसिव क्लम्प्स, और इसके द्वारा जो है बड़े समूह बनाते हैं, इन्हें माइटोकॉन्ड्रियल बॉडीज कहा जाता है। तो दूसरे जंतुओं के अंदर माइटोकॉन्ड्रियल बॉडीज पाई जाती है इसके मिडिल पार्ट में, और बाकी स्तनधारियों के अंदर जो स्पर्म होते हैं उनके अंदर स्पाइरल फॉर्म में अरेंजमेंट होती है।
The cytoplasm forms a condensed layer called manchette. तो जो साइटोप्लाज्म होता है ये एक सघन परत का निर्माण करती है जिसे मैनचेट कहते हैं, around the periphery of the middle piece, यानी इसके मध्य भाग के चारों ओर, यानी इसके परिधि के चारों ओर जो है एक सघन परत का निर्माण करते हैं जिसे मैनचेट कहते हैं। The manchette also surrounds the posterior part of the head of spermatozoa. तो जो मैनचेट आवरण होता है यह स्पर्मेटोजोआ के जो हेड होता है उसके पिछले भाग को भी ये घेरे हुए रहता है। Where it is not covered by the cap, जहाँ पर यह इसके कैप या टोपी के द्वारा जहाँ से नहीं ढका होता है वहाँ पर भी मैनचेट का आवरण उपस्थित रहता है। A dark ring called ring centriole, यानी एक गहरे रंग की जो वलय होती है जिसे रिंग सेंट्रियोल कहा जाता है, ऑफ अननोन फंक्शन, जिसका कोई कार्य ज्ञात नहीं है। Sometimes seen at the posterior end of middle piece, और ये कई बार दिखाई देता है जो इसका मध्य भाग होता है उसके पोस्टीरियर एंड या पश्च सिरे की ओर दिखाई देता है। तो रिंग सेंट्रियोल जो होता है कई बार दिखाई देता है, लेकिन इसका कार्य क्या है ये अभी तक ज्ञात नहीं है। It forms the boundary between the middle piece and the main piece of sperm tail, और यह एक सीमा का कार्य करता है, यानी एक बाउंड्री का निर्माण करता है इसके मध्य भाग तथा मुख्य भाग, यानी जो स्पर्म टेल का मुख्य भाग होता है उन दोनों के बीच में एक बाउंड्री का निर्माण यह रिंग सेंट्रियोल करता है। इन मोस्ट एनिमल्स, यानी अधिकांश जंतुओं में, एक्सेप्ट मैमल, यानी ये स्तनधारियों के अंदर नहीं होता है। The principal piece of tail piece of the sperm are composed of the axial filament only. तो जो मुख्य भाग होता है, जो इसके स्पर्म के टेल का मुख्य भाग होता है, ये सभी बने हुए होते हैं केवल अक्षीय तंतुओं के द्वारा। तो ये सभी एनिमल्स के अंदर होता है, लेकिन मैमल्स में ये केवल अक्षीय तंतु के द्वारा नहीं होता है। इन मैमल्स, स्तनधारियों के अंदर, the axial filament of the principal piece is accompanied on the outer side of outer side by much thicker fibres which are wedge shaped in cross section. तो मैमल्स के अंदर जो एक्सियल फिलामेंट होते हैं इसके मुख्य भाग के, ये जुड़े होते हैं इसके आउटर साइड या बाहर की ओर से, जो कि अधिक मोटे तंतु होते हैं, थिक फाइबर्स इसके अंदर होते हैं, और ये दिखाई देते हैं वेज शेप्ड, यानी कील के समान ये दिखाई देते हैं। यदि इनका क्रॉस सेक्शन काट के देखा जाए तो कील नुमा ये जो है फाइबर्स दिखाई देते हैं।
These fibres start in the middle piece, और ये जो फाइबर होते हैं शुरू होते हैं मिडल पीस या मध्य भाग से, but do not reach up to the end piece, लेकिन ये अंतिम भाग तक जो है वो ये नहीं जाते हैं, यानी ये बीच में ही समाप्त हो जाते हैं, जो कि स्पर्मेटोजोन के टेल यानी पूंछ भाग में होते हैं। तो ये बीच में ही ख़त्म हो जाते हैं, संपूर्ण पूंछ के अंदर जो है फैले हुए नहीं रहते हैं। The fibres of axial filament, तो जो अक्षीय तंतु होते हैं उनके जो अक्षीय तंतु होता है उसके जो तंतु होते हैं किसी मेमेलियन स्पर्म यानी स्तनधारी के शुक्राणु की टेल के अंदर are also surrounded by flattened band. तो इसके अंदर जो पूंछ होती है स्तनधारी शुक्राणुओं के अंदर, उनके अंदर सराउंडेड रहती है या घिरी हुई रहती है चपटी पट्टिकाओं के द्वारा, which occurs as semi circular ribs, जो कि अर्धचंद्राकार पसलियों के समान दिखाई देती है। आर्टिकुलेटिंग विद ईच अदर, यानी आपस में ये जुड़ी होती है ऑन अपोजिट साइड, यानी दूसरी एक, दूसरी ओर से ये एक आपस में जुड़ी हुई रहेगी और ये स्पर्म टेल के अंदर उपस्थित होते हैं। और ये जो है बात बताई थी टेल का फॉसेट और क्रिस्टेंसन ने 1961 के अंदर। The end piece has only axial filament, तो जो अंतिम भाग होता है उसके अंदर केवल एक्सियल फिलामेंट या अक्षीय तंतु होता है, which remains covered by the cytoplasm, और ये जो एक्सियल फिलामेंट होता है ये घिरा हुआ रहता है साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य के द्वारा और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के द्वारा। तो इस प्रकार से इनमें जो है टेल का निर्माण होता है कि सबसे पहले जो एक्रोसोम होता है वो इस प्रकार से आगे दिखाई देता है और हेड कैप जो होती है वो इस प्रकार से दिखाई देती है। और ये जो पीछे की ओर दिखाई दे रहे हैं इन्हें कहते हैं गोल्जी रेस्ट यानी गोल्जी काय का बचा हुआ भाग। जैसे ही इनमें आगे सक्सेसिव स्टेजेज आती है, आगे की स्टेज, वो इस प्रकार से इनमें ये दिखाई देते हैं और जो एक्रोसोम होता है वो इसके बराबर हो जाता है अर्धचंद्राकार रूप में। फिर इसमें न्यूक्लियस जो होता है वो इस प्रकार से व्यवस्थित रहता है और धीरे-धीरे इनमें टेल का फॉर्मेशन यानी फ्लैजिला जो होता है वो बाहर निकलता है। और आगे की सक्सेसिव स्टेज में हम देख सकते हैं कि इसका जो ये भाग होता है ये मिडल पीस या मध्य भाग कहलाता है, जिसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया का आवरण होता है जो कि सर्पिलाकार रूप में होता है सभी स्तनधारियों के अंदर। और ये धीरे-धीरे जो फ्लैजिला होता है बड़ा वृद्धि करता है और इसे टेल या पूंछ भाग कहते हैं। तो शुक्राणु के अंदर टेल पार्ट होता है, बीच में मिडल पीस या नेक रीजन होता है और आगे का जो भाग होता है इसे हेड रीजन या शीर्ष भाग कहा जाता है। तो इस प्रकार से जो है वो निर्माण होता है स्पर्म का। Thank you so much. इसके बाद का भाग हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर पढ़ेंगे।